नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel. समय समय पर हम आपको सूचित करते हैं जो भी वैकेंसीज Exservicemen जेसोज वर्क के लिए रिलीज़ होता है। आज ऐसे ही कुछ धमाकेदार वैकेंसीज आपके लिए है जो कि एसआई पोस्ट के लिए है, ASI पोस्ट के लिए है, head constable and constable post के लिए 2000 वैकेंसीज है। दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखते रहिए, आपको मिलेगा सारे डिटेल्स, आपको कैसे अप्लाई करना है, कहाँ अप्लाई करना है, कौन सा जॉब है, कितने सैलरीज है, सारे डिटेल्स आपको मिलेंगे वीडियो में। पर मेन वीडियो में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो जॉब है, इस जॉब में जो वैकेंसीज है ये सूबेदार, नायब सूबेदार, हवलदार, नायक एंड सिपाही, ये सभी रैंकों का ex army personnel के लिए ये 2000 वैकेंसीज रिजर्व्ड है। वैकेंसी का जो डिटेल्स है, जैसे कि आप देख सकते हैं, जो आर्मी का सूबेदार रैंक से जो रिटायर किए हैं वो एसआई पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी है 63। ASI पोस्ट के लिए जो नायब सूबेदार से रिटायर किए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट है 187। और हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हैं जो हवलदार रैंक से रिटायर किए हुए हैं, उनके लिए टोटल वैकेंसी है 424। और सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज है वो है कांस्टेबल जीडी में, जो कि सिपाही के लिए एप्लीकेबल है। सिपाही या नायक रैंक से रिटायर किए हैं तो आपके लिए वैकेंसी है 1326। कुल जो वैकेंसी है वो है 2000। अब वैकेंसी का जो लोकेशन वाइज डिटेल्स है, जैसे कि आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ में 353 है, यूपी में 126 और यूपी ओबरा में है 115, एमपी में है 98, असम में है 241, यूपी उनचार में है 74। इसी तरह का उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटक, गुजरात, लगभग सभी स्टेट्स में वैकेंसीज है और कुल वैकेंसी है 2000। अब देखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। देखिए, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पहले मैं बता चुका हूँ, आर्मी से रिटायर किए हुए सूबेदार, नायब सूबेदार, हवलदार, नायक, सिपाही, ये सभी रैंकों का जो एक सर्विसमैन है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए फिजिकल स्टैंडर्ड है नॉर्मली 170 सेंटीमीटर और चेस्ट होना चाहिए 80 सेंटीमीटर और चेस्ट फुला के 85 सेंटीमीटर होना चाहिए। फिजिकल में कुछ छूट है जो हिल एरिया से बिलोंग करते हैं या फिर जो शेड्यूल्ड ट्राइब कास्ट से बिलोंग करते हैं, उनके लिए थोड़ा सा छूट रखा गया है। एज लिमिट जैसे कि आप देख सकते हैं कि 50 साल से नीचे आपका एज होना चाहिए, चाहे किसी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो।
नेक्स्ट है place of posting. Place of posting जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, पहले मैं बता चुका हूँ, इंडिया का लगभग ये जो आठ दस स्टेट्स है यहाँ पे आपको वैकेंसीज मिलेंगे। इसके लिए जो पे एंड अलाउंसेस रखा गया वो है SI के लिए यानी कि सब इंस्पेक्टर के लिए चालीस हज़ार, ASI के लिए है थर्टी फाइव थाउजेंड, हेड कांस्टेबल के लिए है थर्टी थाउजेंड एंड कांस्टेबल के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। दोस्तों ये सभी पोस्ट है कंट्रैक्चुअल पोस्ट है। अगर डिटेल में आपको नोटिफिकेशन पढ़ना है, एडवर्टाइजमेंट को देखना है तो आप जो वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ क्लिक करके पूरा डिटेल्स आप पढ़ सकते हैं। अब आते हैं आप अप्लाई कैसे करेंगे। देखिए आपको अप्लाई करना है ईमेल का द्वारा, यानी कि जो फॉर्म आपको लिंक में मिलेगा उसको आप प्रिंट आउट लेना है, प्रिंट आउट लेके उसको फिलअप करना है और साथ ही में जो अटैचमेंट है वो सारी चीज़ें आपको देना है और जितने भी आपका डॉक्यूमेंट्स चाहिए, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कौन कौन सा अटैचमेंट है, filled in application form PDF में देना है और दूसरा Pension पी पेमेंट ऑर्डर यानी कि पीपीओ देना है, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ देना है, डिस्चार्ज बुक का कॉपी देना है, आपका जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट है उसका कॉपी आपको देना है और आपका आइडेंटिफिकेशन कार्ड जो आपका ex serviceman का जो आईडी है, जो आई कार्ड है वो आपको देना है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट किसी गवर्नमेंट डॉक्टर से आपको देना पड़ेगा और फील्ड इन क्वेश्चनर जो एक फॉर्म आपको मिलेगा वो फॉर्म का भी आपको साथ में देना होगा और साथ में देना है आपका recent passport size photograph JPG format में आपको स्कैन करके देना है। ये सारी चीज़ें, कोई भी चीज़ें आपको हार्ड कॉपी नहीं भेजना है, ये सभी चीज़ आपको स्कैन करना है। स्कैन करने से पहले ध्यान रखिएगा जो जेरॉक्स कॉपी है उस पर आप खुद साइन किया हुआ होना चाहिए। उसके बाद आपने स्कैन करना है और स्कैन करके ये अटैचमेंट का तरफ से आपको ईमेल का द्वारा भेजना है और ईमेल का जो हेडिंग होगा वो इस तरह का होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है application for engagement of ex army personnel on contractual basis in CISF। तो दोस्तों इसी तरह आपको एप्लीकेशन भेजना है और एप्लीकेशन कहाँ भेजेंगे वो देखिए, जैसे कि आप लिस्ट में देख सकते हैं CISF unit ETPP और VSTPP सिद्धि, ये तीनों के लिए आपको भेजना है। Inspector general CISF east sector headquarter Jharkhand, जहाँ का ईमेल आईडी भी यहाँ पे दिया हुआ है। इसी तरह का जो seven different different IG office है वहाँ पे आपको एप्लीकेशन भेजना है। जो कंसर्न्ड लोकेशन के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसी कंसर्न लोकेशन का जो हेडक्वार्टर है वहाँ पे आपको ईमेल करना है। सभी हेडक्वार्टर्स का ईमेल आईडी अलग-अलग है, जैसे कि एक से लेकर के सात नंबर तक सीरियल नंबर आप देख सकते हैं और उसके राइट साइड में उनका ईमेल आईडी भी लिखा हुआ है।
अप्लाई करने के लिए आपका जो Application form चाहिए और डिटेल में जो आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए उसके लिए लिंक दिया हुआ है इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां क्लिक करके आप सारे डिटेल डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट भी आप ले सकते हैं। इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं 15 मार्च 2021 तक। रिक्रूटमेंट है कंट्रैक्चुअल बेसिस पे, यहाँ पे ex army personnel अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह का जॉब नोटिफिकेशन आगे भी पाने के लिए हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और शेयर कीजिए ताकि इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। इसी उम्मीद के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।